हेलो फ्रेंस वेलकम टू माय चैनल सी तू पर टेल टिप्स पॉर वोमेन और फ्रेंस आज की वीडियो में हम बात करेंगे गन्य के रस्में होने वाले फायदों के बारे में यानि कि अगर आप गन्य का रस्म पीते हैं तो इससे आपको कितना फायदा मिलता है यानि कि यह किस तरीके से आपके लिए फायदे मंद होता है फ्रेंस गन्य के बारे में हम सभी जानते हैं इसका जो जूस होता है यानि इसका जो रस्म निकलता है उसी से ही सक्कर यानि कि सुगर बनाई जाती है तो फ्रेंस शुगर तो बहुत सारी चीजों में यूज की जाती है सुगर का प्रयोग हमारे जीवन में यानि कि हमारी लाइप स्टाइल में बहुत ज़्यादा माइने रखता है हर स्वीट बिना सुगर के नहीं बनाई जा सकती तो फ्रेंस वैसे तो सक्कर में उतने ज़्यादा गूल नहीं होते हैं लेकिन अगर हम गन्य के रख की यानि की सुगर के जूस की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा फायदे मंद होता है स्वास के लिए तो फ्रेंस ताजे गन्य के रख का जो सेवन करते हैं लोग उनको उससे मिलने वाले सारी वैनिफिट मिल जाते हैं फ्रैंस गर्ण्य का जो जूस होता है वो नैचरल सुगर होती ہے जिसमे शोडियम, पार्टेशियम, कैलशियम, मेगनेशियम और बहुत सारे लोहतत्तों होते हैं बिनरल्स होते हैं जो कि बहुत जञ़ा फाइदे बन्द होते हैं हमारे सरीर के लिए यदि आपके सरीर में पानी की कमी है तो ये आपके सरीर में पानी की कमी को दूर करने का भी काम करते हैं गर्मियों के मौसम में यदि आप गन्नी का जूस का सेवन करते हैं तो ये आपको तुरंट एनरजी प्रदान करते हैं यानि कि अगर आपके सरीर में एनरजी की कमी महसूस हो रही है तो आप गन्नी के जूस का सेवन कर सकते हैं यदि आप गन्नी के जूस का एक गलास भी सेवन करते हैं तो ये आपके पूरी बाड़ी को डिहाइडरेट करता है और तुरंट आपको एनरजी प्रदान करता है तो फ्रेंज इस तरीके से यदि आप गन्य के जूस का सेवन करते हैं तो ये बहुत फायदे मन्द होता है और ना सिर्फ फ्रेंज ये आपके लिए उचा प्रदान करता है बलकि कई सारी बिमारीों से लगने में भी काफी मदद करता है तो फ्रेंज सिर्फ गन्य के जूस का सेवन करने से ही आपको बहुत सारे फायदे मिल जाते हैं उमीद करते हैं फ्रेंज की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें